सो गाइस इस वीडियो में हम आप लोगों को गूगल ट्रांसलेट यूज़ करना बताएंगे, जिससे आप लोग काफ़ी आसान तरीके से गूगल ट्रांसलेट को यूज़ कर पाएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो, सबसे पहले आप लोग अपने फ़ोन में गूगल ट्रांसलेट को डाउनलोड कर लीजिएगा। आप लोग अपना प्ले स्टोर ओपन करेंगे, देन आप लोग को यहाँ पे गूगल ट्रांसलेट यहाँ पे सर्च कर लेना होगा। देन यहाँ पे आप लोग का गूगल ट्रांसलेट आ जाएगा, आप लोग इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। अब आप लोग को गूगल ट्रांसलेट को ओपन कर लेना होगा और जो भी इम्पोर्टेंट बात है वो हम आप लोगों को बताते। जैसे कि सबसे पहला आता है आप लोगों का, यहाँ पे देखिए आप लोग को लैंग्वेज मिलेगा, इधर साइड एक अलग लैंग्वेज मिलेगा, इधर साइड एक अलग। जैसे कि अभी यहाँ पे हमने हिंदी को सेट किया है, तो अगर हम यहाँ पे कोई भी चीज़ हिंदी में टाइप करेंगे तो यहाँ पे हमें इंग्लिश में ट्रांसलेट करके उसे बताएगा। आप लोग राइट लेफ़्ट साइड में थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे और ऑफलाइन ट्रांसलेट पे आप लोग क्लिक करना है और यहाँ से आप लोगों को जो भी आप लोगों की लैंग्वेज रहती है उसे डाउनलोड कर लेना है। जैसे कि अमूमन हम आ, हिंदी टू इंग्लिश करते हैं तो हमने आ, हिंदी को यहाँ पे डाउनलोड कर लिया है। इंग्लिश तो ऑलरेडी आप लोग को यहाँ पे डिफ़ॉल्ट में मिलेगा और कुछ आप लोग की लैंग्वेजेस होगी तो आप लोग उसे डाउनलोड कर लेना है। सिंपली आप लोग को इस आइकॉन पे क्लिक करके उन्हें डाउनलोड कर लेना होगा। ओके, अब हम यहाँ पे जैसे कि मान के चलिए हम जैसे कुछ हिंदी में यहाँ पे लिखते हैं, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ ना टैप टू इंटर टेक्स्ट, इस पे हम क्लिक करेंगे और हम अपने कीबोर्ड में जो है यहाँ पे हिंदी को कीबोर्ड में जो है हिंदी यहाँ पे लैंग्वेज को सेलेक्ट कर लेते हैं, जिससे काफ़ी आसानी होगी। तो जैसे कि हम यहाँ पे सर्च करेंगे नमस्ते, ठीक है, तो देखिए नमस्ते हम यहाँ पे अगर लिखे तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इंग्लिश में यहाँ पे आ चुका है। ओके, और भी कुछ आप लोगों को टाइप करना है तो आप लोग उसे बड़े आसान तरीके से यहाँ पे टाइप कर सकते। जैसे देखिए नम आप लोग को हर एक चीज़ का जो है अलग-अलग यहाँ पे नीचे में भी अनुवाद वगैरह अल्टरनेटिव ट्रांसलेशन यहाँ पे देखने को मिलेगा। ओके, अब यहाँ पे आप लोग को मिलता है कैमरा का ऑप्शन। कैमरे में क्या होता है कि आप लोग अगर किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट का ट्रांसलेट करना चाहते हैं तो आप लोग उसे यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमें वॉइस का भी ऑप्शन मिलता है कि आप लोग को अगर वॉइस के माध्यम से कुछ बोलना हो वो भी आप लोग ट्रांसलेट कर सकते हैं। और ये आप लोग को यहाँ पे देखिए जैसे हमने इसको ट्रांसलेट किया तो आप लोग इसे वॉइस के माध्यम से भी सुन सकते हैं। अगर आप लोग को लैंग्वेज को चेंज करना हो, जैसे कि अभी हिंदी है तो अगर हम इसको इंग्लिश करना चाहें इंग्लिश कर सकते हैं, इधर हम स्पेनिश करना चाहें इसको स्पेनिश कर सकते, ठीक है। बाकी आप लोग को यहाँ पे सिंपल इस तरीके से ही इसको यूज़ करना है। फीचर्स तो काफ़ी सारे हैं, बट बेसिकली हम जो लोग यूज़ करते हैं, यूजेबल जो हमारे फीचर्स रहते हैं उनके बारे में हमने आप लोगों को बता दिया। अगर आप लोगों का कोई भी डाउट रहता है तो आप लोग हमें कमेंट या फिर इंस्टाग्राम कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.